राहुल Maharashtra में है। Maharashtra की सियासत के लिए राहुल की यात्रा बहुत महत्वपूर्ण मानी जा रही है, क्योंकि बात सिर्फ कांग्रेस की नहीं है। राहुल विपक्ष को एकजुट करने में जुटे हुए हैं। उद्धव ठाकरे की अपनी चुनौतियां हैं। उद्धव राहुल के साथ आते हैं तो निश्चित तौर पर उनको एक ताकत मिलती दिखाई देगी। इस समीकरण पर बहुत लोगों की नज़र है कि क्या आदित्य ठाकरे, उद्धव ठाकरे दोनों खुद भी राहुल के साथ चलते दिखाई देंगे। लेकिन सबसे बड़ा सवाल जिन्होंने अपनी सहमति जताई और जो कि बहुत बड़ा चेहरा है Maharashtra की राजनीति में, वो है Sharad Pawar. Sharad Pawar Bharat Jodo Yatra में शामिल होंगे या नहीं, ये इस समय का सबसे बड़ा सस्पेंस बना हुआ है। हालांकि इसकी वजह उनका डिसीजन नहीं है, उनकी सेहत है। क्या Maharashtra की 15 विधानसभा और 6 संसदीय क्षेत्रों में कांग्रेस अपना कमाल दिखा पाएगी? Maharashtra की सियासी उथल पुथल के बीच राहुल गांधी के साथ कदम से कदम मिलाने के लिए क्या उद्धव और Sharad Pawar आएंगे? कुछ अहम सवाल है। सवाल कई हैं, ये सवाल अहम भी हैं क्योंकि जून से ही Maharashtra की राजनीति में बहुत कुछ देखने को मिला है और अभी Bharat Jodo Yatra के चलते Maharashtra और केंद्र की बीजेपी सरकार कुछ दबाव भी झेल रही है, क्योंकि Bharat Jodo Yatra के चलते आए दिन राहुल और कांग्रेस सुर्खियों में अपनी जगह बनाए हुए हैं। चर्चे हो रहे हैं, जैसे बाबा रामदेव ने कहा था जिन्हें कोई पूछता नहीं था, उनके चर्चे हो रहे हैं मीडिया में। ये बाबा रामदेव जो कि बड़े आलोचक रहे हैं कांग्रेस के और राहुल गांधी के, उन, उन तक नहीं बात कही। वहीं Bharat Jodo Yatra के जरिए दक्षिणी राज्यों में जहां कांग्रेस अपने बूते चुनाव लड़ने की तैयारी कर रही है, वहीं Maharashtra समेत कई दूसरे राज्यों में पार्टी को अपनी कमजोरी का एहसास है। इसलिए पार्टी Maharashtra और मध्य प्रदेश जैसे राज्यों में संगठन को मजबूत करने की कोशिश करेगी। Congress Bharat Jodo Yatra के दौरान उद्धव बाला साहब ठाकरे और एनसीपी के साथ मिलकर अपनी ताकत दिखाना चाहती है और इसके लिए कांग्रेस तैयारी भी कर चुकी है। Bharat Jodo Yatra को तिरसठ दिन हो चुके हैं। राहुल गांधी के नेतृत्व में निकल रही कांग्रेस की Bharat Jodo Yatra बुधवार को Maharashtra के नांदेड़ जिले में आगे बढ़ चुकी है और कांग्रेस की ये यात्रा तेलंगाना के कामारेड्डी से रात करीब नौ बजे Maharashtra के नांदेड़ जिले के देगलूर में एंट्री कर किस धमाके के साथ एंट्री की थी, उसकी तस्वीरें हमने आपको दिखाई। जलती हुई मशालें देखने को मिली। Maharashtra के और मराठाओं से जुड़े जितने बड़े चेहरे थे या जो भी महात्मा रहे हैं, उन सबको पुष्प अर्पित किए गए, उनको प्रणाम किया गया और धमाकेदार एंट्री राहुल गांधी की Maharashtra में रही। अब ये धमाकेदार यात्रा भी बने के लिए बहुत ज़रूरी है कि उनको ताकत मिलती रहे, विपक्ष की ताकत भी उनके साथ में आए। कहा जा रहा है कि ये यात्रा Maharashtra में चौदह दिनों तक रहेगी। राज्य में Maharashtra में Bharat Jodo Yatra कुल तीन सौ इक्यासी किलोमीटर तक चलेगी। इस दौरान यात्रा पंद्रह विधानसभा और छह संसदीय क्षेत्रों को कवर करेगी। इसमें एनसीपी नेता Sharad Pawar और शिवसेना प्रमुख उद्धव ठाकरे के भी शामिल होने की संभावना है। राहुल का यह कार्यक्रम दस नवंबर को नांदेड़ जिले में और अठारह नवंबर को बुल्ढाना के शेगांव में होने वाला है। Maharashtra की पंद्रह विधानसभा और छह लोकसभा सीटों को कवर करने के बाद बीस नवंबर को ये यात्रा मध्य प्रदेश में एंटर हो जाएगी। गोदावरी चीनी मिल में रात भर विश्राम करने के बाद पदयात्रा बुधवार सुबह पौने छह बजे बिलोली से के शंकर नगर के रामतीर्थ से शुरू हुई और सुबह के जलपान के लिए ये साढ़े नौ बजे नया गांव के कुसुम लॉन में रुकी भी थी। शाम के समय नया गांव में नुक्कड़ सभा भी होनी है। उधर Sharad Pawar के Bharat Jodo Yatra में शामिल होने को लेकर सस्पेंस अभी भी कायम है। इसे लेकर Maharashtra कांग्रेस के वरिष्ठ नेता अशोक चव्हाण का कहना है कि Sharad Pawar को कुछ समय पहले ही तबीयत खराब होने के कारण मुंबई के ब्रीच कैंडी अस्पताल में भर्ती कराया गया था। अब ऐसा लग रहा है कि Sharad Pawar के कार्यक्रम में बदलाव हुए हैं। मुझे पता चला है कि 10 नवंबर को यात्रा में शामिल हो सकते हैं, लेकिन ये उनकी सेहत की स्थिति पर निर्भर करेगा। आपको बता दें कि कांग्रेस की राज्य इकाई ने भारतीय जनता पार्टी के खिलाफ महाविकास अघाड़ी की एकजुटता दिखाने के लिए एनसीपी और उद्धव ठाकरे के नेतृत्व वाले शिवसेना गुट के नेताओं को यात्रा के लिए आमंत्रित किया था, लेकिन उनका यात्रा में शामिल होना उनकी सेहत की स्थिति पर निर्भर करता है। वहीं युवा सेना प्रमुख आदित्य ठाकरे ग्यारह नवंबर को भारत जोड़ो यात्रा में शामिल होंगे, ये भी तय हो गया है। Maharashtra की राजनीति में मराठा क्षत्रप शरद गोविंद राव पवार एक ऐसे राजनीतिज्ञ माने जाते हैं जिन्होंने 50 साल से लगातार राजनीति में अपनी अहमियत और महत्व को बरकरार रखा है। ऐसे में कांग्रेस भी पवार के साथ चलकर Maharashtra में अपनी पकड़ मजबूत करना चाहती है। पवार कांग्रेस का ही अहम हिस्सा थे, इंदिरा गांधी जी के साथ भी काम कर चुके हैं। तो ये नहीं भूलना चाहिए कि Sharad Pawar जो हैं उनकी सोच या उनका उनका जो पार्टी का बैकग्राउंड है वो कांग्रेस से अलग नहीं है। पार्टी का नाम भी उनके नेशनलिस्ट कांग्रेस पार्टी है। वो एनसीपी के अध्यक्ष हैं। राज्यसभा में पार्टी के नेता Sharad Pawar की शख्सियत इतनी बड़ी है कि Maharashtra की राजनीति इनके इर्द गिर्द घूमती दिखाई देती है। Maharashtra में इनका अच्छा खासा सियासी दखल देखने को मिलता है। Maharashtra में सरकार कोई भी आए, कहा जाता है कि Sharad Pawar की पकड़ हमेशा मजबूत बनी रहती है, चाहे वो सत्ता में हो या फिर उससे बाहर। लेकिन पवार की पावर पॉलिटिक्स हर पार्टी समझती है। पवार सूबे की सियासत के साथ पवार क्रिकेट की सियासी पिच में भी धुरंधर हैं। पिछले पचास साल से लगातार राजनीति में अंगद की तरह पैर जमाए Sharad Pawar राज्य के मुख्यमंत्री के तौर पर तीन बार शपथ ले चुके हैं। साल 2004 से लेकर 2014 तक वो मनमोहन सिंह की कैबिनेट में कृषि मंत्री भी रहे। इसके अलावा पवार केंद्र में रक्षा मंत्री के तौर पर काम कर चुके हैं। Sharad Pawar के राजनीतिक और व्यवहारिक आचरण की ही वजह से सत्ता पक्ष के साथ विपक्ष में उनके संबंध हमेशा अच्छे रहे हैं। साल 2004 से साल 2014 तक पवार लगातार केंद्र में मंत्री रहे। तब से लेकर अभी तक Maharashtra के विधानसभा चुनाव के साथ साथ वहां के लोकसभा सीट पर कांग्रेस से तालमेल बनाए रखा। साल 2014 का लोकसभा चुनाव Sharad Pawar ने यह कहकर नहीं लड़ा कि वो युवा नेतृत्व को पार्टी में आगे लाना चाहते हैं। राजनीति में सदे खिलाड़ी की तरह एक एक चाल सोच समझकर चलने वाले Sharad Pawar आने वाले विधानसभा चुनाव में एनसीपी को मजबूत स्थिति में लाकर खड़ा कर पाएंगे, इस पर सबकी निगाहें। कहा जा रहा है कि Maharashtra में कांग्रेस एक साझा रैली की तैयारी कर रही है ताकि राज्य में महाविकास अघाड़ी को नए सिरे से मजबूत किया जा सके। इस सिलसिले में प्रदेश कांग्रेस के वरिष्ठ नेताओं की पूर्व मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे और Sharad Pawar से मुलाकात भी हो चुकी है। आपको याद होगा कि दशहरा रैली में शिवसेना अध्यक्ष उद्धव ठाकरे ने भाजपा और मुख्यमंत्री एकनाथ शिंदे पर निशाना साधते हुए कांग्रेस और एनसीपी की तारीफ की थी। उन्होंने कहा था कि उनके अपने लोगों ने उन्हें धोखा दिया, पर सोनिया गांधी और Sharad Pawar उनके साथ खड़े रहे। इस तारीफ के पीछे भी कई मायने निकाले गए थे। इस बीच अंधेरी ईस्ट उपचुनाव के दौरान कांग्रेस ने शिवसेना यानी उद्धव बाला साहब ठाकरे के उम्मीदवार ऋतुजा लटके को समर्थन देने का ऐलान किया था। प्रदेश कांग्रेस के एक नेता का कहना था कि समर्थन के लिए धन्यवाद देने के लिए उद्धव ठाकरे ने पार्टी अध्यक्ष सोनिया गांधी को फोन भी किया था। वहीं दूसरी तरफ जांच एजेंसियों के दुरुपयोग और शिवसेना सांसद संजय राउत को गिरफ्तार किए जाने के खिलाफ राहुल गांधी ने आवाज भी उठाई थी। उन्होंने ईडी की इस कार्रवाई को बदले की भावना से उठाया गया कदम बताया था और केंद्र सरकार को सवालों के कटघरे में खड़ा किया था।
अब जबकि राहुल गांधी Maharashtra में ही, Maharashtra की सियासत अपने आप में गरमाई हुई है, राहुल गांधी की यात्रा को ठीक रिस्पांस दक्षिण में मिला है। उद्धव ठाकरे, Sharad Pawar भी जानते हैं कि राहुल गांधी के साथ में खड़े होने से, इस यात्रा में शामिल होने से उन्हें भी ताकत मिलेगी। 7 सितंबर को तमिलनाडु के कन्याकुमारी से शुरू हुई ये पदयात्रा तमिलनाडु के बाद केरल, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना होते हुए Maharashtra में प्रवेश कर चुकी है। Maharashtra में राहुल गांधी के कई ऐसे कार्यक्रम हैं जिसे देखते हुए माना जा रहा है कि Maharashtra में राहुल को लोगों का बड़ा समर्थन मिल सकता है और उसके चलते आने वाले बीएमसी इलेक्शन में उद्धव और Sharad Pawar की ओर भी वोटों का खिंचाव बढ़ सकता है।
डाउनलोड करें Amar Ujala ऐप और पाएं खबरें लगातार।
अगर आप ये वीडियो YouTube पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाना ना भूलें। अगर आप Facebook पर ये वीडियो देख रहे हैं तो हमारे पेज को लाइक करें।